दोस्तों नमस्कार। आप यदि नौकरी करते हैं और एक कंपनी छोड़कर दूसरी कंपनी में जाने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए ही है। आप इसे ध्यान से सुनिए और अंत तक सुनिए। और हाँ, वीडियो पसंद आने पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों और मित्रों को शेयर करिएगा और अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा। तो हम बता रहे हैं कि यदि आप एक कंपनी में काम कर रहे हैं, अभी नौकरी कर रहे हैं और आप उसे छोड़कर, उस कंपनी को छोड़कर दूसरी कंपनी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको क्या सावधानी बरतनी है, क्या काम करना है। अगर ये सावधानी नहीं बरतेंगे तो आपको नुकसान हो जाएगा। दरअसल इस दौरान एक नियम बना दिया गया है कि नोटिस पीरियड पूरा किए बिना यदि आपने नौकरी छोड़ी तो आपको अपने वेतन पर 18 फीसदी जीएसटी देना पड़ेगा। हुआ क्या है कि मौजूदा संस्थान में तय नोटिस पीरियड पूरा किए बिना ही नौकरी छोड़ने वाले कर्मचारियों को 18 परसेंट जीएसटी देना पड़ेगा। यानी कि आपने यदि एक महीने का नोटिस दिया है या दो महीने का दिया है या तीन महीने का दिया है, कानूनन तीन महीने तक का दे सकते हैं, एक से तीन महीने तक का। यदि आपने एक महीने का नोटिस दिया है और उससे पहले आपने नौकरी छोड़ दी तो आपको अपने उस वेतन में से जो उस दौरान मिलेगा उसमें से अठारह फीसदी जीएसटी देना पड़ेगा। अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग ने एक फैसले में यह प्रावधान कर दिया है। अथॉरिटी ऑफ एडवांस रूलिंग ने एक फैसले में यह प्रावधान कर दिया है और कहा है कि ऐसे कर्मचारियों से नियोक्ता वेतन व अन्य सुविधाओं की क्षतिपूर्ति वसूली पर 18 परसेंट जीएसटी ले सकता है। यानी कि जो कर्मचारी एक कंपनी को छोड़कर दूसरी कंपनी में जा रहा है और नोटिस पीरियड से पहले जा रहा है, उससे जो नियोक्ता है यानी जो कंपनी है वो उस कर्मचारी से वेतन व अन्य सुविधाओं की क्षतिपूर्ति पर 18 परसेंट जीएसटी ले सकता है। नोटिस पीरियड में कर्मचारी को मिलने वाले वेतन पर भी जीएसटी देना होगा। इसके अलावा नियोक्ता को सामूहिक बीमा और टेलीफोन बिल जैसे शुल्क वसूलने का भी अधिकार होगा और इस पर जीएसटी भी देना पड़ेगा। कर विशेषज्ञों के अनुसार यह नियोक्ता की जिम्मेदारी होगी कि वह बिना तय नोटिस पीरियड पूरा किए नौकरी छोड़कर जाने वाले कर्मचारी से जीएसटी वसूल कर उसे सरकार के खाते में जमा कराए। यह कर कर्मचारी को उस अवधि में मिलने वाले वेतन सहित अन्य सभी प्रकार के भुगतान पर लागू होगा।
कर अधिकारियों का कहना है कि कर्मचारी से वेतन पर जीएसटी तभी वसूली जा सकती है जब उसने नोटिस पीरियड पूरा ना किया होगा। अन्यथा की स्थिति में नियोक्ता को ही कर्मचारी के वेतन पर जीएसटी देना होगा। नोटिस पीरियड का उल्लेख कर्मचारी को मिलने वाले ऑफर लेटर में रहता है, जो एक से तीन महीने तक का हो सकता है। यानी कि यदि आपने कंपनी छोड़ने से पहले नोटिस दिया एक महीने का, तो आपको उस पीरियड में काम करना ही पड़ेगा उस कंपनी में, उसके बाद ही आप उस कंपनी को छोड़कर जा सकते हैं। लेकिन अगर उससे पहले चले गए तो आपको 18 परसेंट जीएसटी देनी पड़ेगी या इसके अलावा और भी बहुत कुछ देना पड़ सकता है। तो नमस्कार मित्रों, और धन्यवाद भी वीडियो देखने सुनने के लिए। उम्मीद है कि ये आपके काम आएगा, ये जानकारी आपके काम आएगी। और आप यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह की जानकारी के साथ। नमस्कार।